Hi everyone, this is Krish here and you are watching Target Board. So my dear students, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग का ग्रामर जो है स्टार्ट हो चुका है और मैं आप लोग को पहले ही बता चुका हूँ, थंबनेल में सिर्फ एलेवेंथ आप दिख रहे हैं, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ग्रामर का कोई क्लास नहीं होता है कि नाइन्थ में इतना ग्रामर पढ़ना है, टेंथ में इतना पढ़ना है, एलेवेंथ में इतना पढ़ना है, ट्वेल्थ में इतना। थंबनेल इसलिए एलेवेंथ लगाया गया है क्योंकि हमारे जितने भी बच्चे हैं तो वो सब इस बार टेंथ का एग्जाम दे के एलेवेंथ में आए, तो इसलिए एलेवेंथ आप लोग को लग रहा है। ग्रामर का कोई क्लास नहीं होता, ये क्लास कोई भी स्टूडेंट कर सकते हैं, सभी स्टूडेंट्स के लिए ये क्लास क्या होगा, दैट मीन्स एडवांटेज होगा, सभी को इसमें क्या लाभ मिलेगी। तो इसलिए बिल्कुल ये संकोच ना करें कि एलेवेंथ वाले ही स्टूडेंट को ये केवल पढ़ाया जा रहा है, ओके। तो इसलिए ये बिल्कुल डरने वाली बात नहीं है। और फिर ये नहीं सोचना अरे यार ये तो एलेवेंथ का चल रहा है, बिल्कुल नहीं, ये किसी भी क्लास के स्टूडेंट इस क्लास को कर सकते हैं, चाहे आप नाइन्थ में हैं, एट्थ में हैं, टेंथ में हैं, एलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में है, या अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एनडीए हो, सीडीएस हो, या फिर एयरफोर्स का हो, नेवी का हो, आर्मी का हो, या एसएससी का हो, मतलब जितने भी दुनिया में एग्जाम होते हैं वो तमाम स्टूडेंट कर सकते हैं। इसके अलावा वो सारे स्टूडेंट कर सकते हैं, वो सारे पर्सन कर सकते हैं इस क्लास को जिसे ग्रामर से बहुत ज़्यादा क्या है, प्यार है। तो जैसा कि मैं आप लोग को पहले ही बता चुका हूं कि यदि आपको आखिरी बार इंग्लिश पढ़ना है जीवन में तो आप किसको चुने, krish sir को चुने, ठीक है। तो चलिए पिछली क्लास में पार्ट वन क्लास में, क्योंकि ये हम लोग का क्या होगा क्लास टू, तो क्लास वन में हम चर्चा कर दिए थे बेसिक लैंग्वेज क्या है सारा चर्चा किए थे, साउंड के बारे में चर्चा किए थे, वर्ड के बारे में चर्चा किए थे, सेंटेंस के बारे में, और हम आगे बढ़े थे किसको लेके, पार्ट्स ऑफ स्पीच को। तो आज जो हम टॉपिक चुने हैं वो टॉपिक इतना लाजवाब है, दिखने में सुनने में तो लगता है कि बहुत ही छोटा है, और इसलिए आपको छोटा या दिखने में छोटा लगता है या सुनने में लगता है क्योंकि कहीं ना कहीं जहां भी आप पढ़े होंगे तो आधा अधूरा पढ़े होंगे, तो इसलिए आपको लग रहा होगा कि क्या है, छोटा है। लेकिन ये टॉपिक छोटा बिल्कुल भी नहीं है। ये टॉपिक मिनिमम मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, आज से स्टार्ट हो चुका है। मिनिमम इस टॉपिक को मैं कम से कम पढ़ाऊंगा तो अढ़ाई मंथ पढ़ाऊंगा। और मैं आपको बोला भी था, है ना, पहले भी बोला था टेंथ में भी कि जब आप लोग टेंथ का एग्जाम दे दीजिएगा और जब आपके पास भरपूर समय बचेगा तब देखिएगा कि हम आपको बताएंगे कि ग्रामर इंग्लिश में क्या होती है। और एक चीज़ ये भी मैं बता देता हूं कि पूरे क्लास में कभी भी यदि आप बोर हो जाइएगा तब हमें आप बताइएगा, क्योंकि एकदम पूरा ऑनलाइन को हम ऑफलाइन मोड में पढ़ाने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि मैं ऑफलाइन भी पढ़ाता हूं और ऑनलाइन भी, तो मतलब कॉम्बो, ओके। तो चलिए फटाफट एक बार सारे स्टूडेंट कमेंट करके बताइए कि मेरी ऑडियो क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी प्रॉपर रूप से आप तक पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही है। ओके, तो चलिए, बस मेरा एक ही ड्रीम है, मेरा एक ही सपना है कि देखिए, हम मानते हैं कि इस वीडियो को झारखंड वाले भी देख रहे होंगे या फिर दुनिया के किसी भी कोने से देख रहे होंगे, किसी भी स्टेट से, हम सबको अपना मानते हैं, सब हमारे अपने फैमिली परिवार हैं। लेकिन एक चीज़ कहीं ना कहीं बिहार के धरती से मेरा जन्म हुआ है और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, आई प्रॉमिस यू कि अब कोई भी बिहारी इंग्लिश में कमजोर नहीं होगा। ये krish sir का वादा है, है ना, ये krish sir का वादा है कि इंग्लिश जितना हवा बना के रख दिया है कि इंग्लिश ये है, इंग्लिश वो है, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपका इंग्लिश बहुत बेहतरीन होने वाला है। और आगे जब आप इंटर करने के बाद किसी भी एग्जाम में जब फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, फिल कीजिएगा, तो आपको इंग्लिश से बिल्कुल भी डर नहीं लगेगा। और उसमें जो 50% क्वेश्चन जो इंग्लिश के पूछे जाते हैं, तमाम क्वेश्चन को आप करके आइएगा। क्योंकि क्या होता है कि बिहारी का मैथ तो बड़ा अच्छा होता है, लेकिन इंग्लिश में बेचारा वो गड़बड़ा जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपके कंपटीशन एग्जाम में ये नहीं पूछता है कि how are you, I am fine, where are you, है ना, ये सब कुछ भी नहीं पूछेगा कि वेयर आर यू, मतलब ये सब कुछ आपसे पूछेगा ही नहीं, है ना, व्हाट्स योर नेम या फिर हैव ए नाइस डे, ये सब बिल्कुल नहीं होगा। वहां पे पूछा जाता है दो चीज, ग्रामर प्लस वोकेबलरी। ग्रामर के जितने भी मान चलिए दैट मीन्स कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं, जिसे हम लोग सेंटेंस एरर कहते हैं, स्पेलिंग टेस्ट कहते हैं, सिनोनिम्स कहते हैं, एंटोनिम्स कहते हैं, इडियम एंड फ्रेज कहते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं जिसे ओ डब्ल्यू एस कहा जाता है, पी क्यू आर एस कहा जाता है। तो वहाँ जो एसएससी के एग्जाम जो होते हैं, जैसे कि सीबीआई जिसमें आप इनकम टैक्स ऑफिसर बनते हैं, एसएससी सीजीएल की बात करें, है ना, तो उन तमाम एग्जाम में इंग्लिश को जानबूझ के दिया जाता है, क्योंकि सभी को पता है कि गवर्नमेंट ज़्यादा जॉब जो है वो दो तीन स्टेट के स्टूडेंट ज़्यादा मतलब पसंद करते हैं, है ना, सरकारी जॉब को। जैसे कि पहले नंबर में हम बिहार को रख देते हैं, दूसरे नंबर में यूपी को और तीसरे नंबर में किसको, झारखंड को। तो कोई भी स्टूडेंट कि मतलब जो है मतलब मुख्य रूप से इन तीनों स्टेट में, है ना, ये हमेशा चाहते हैं कि हम गवर्नमेंट जॉब की क्या करें, तैयारी करें। और उनके साथ प्रॉब्लम क्या होता है, बिहारी के साथ क्या प्रॉब्लम रहता है कि मैथ तो बड़ा अच्छा रहता है बचपन से, लेकिन इंग्लिश कहीं ना कहीं वीक रहता है, जिसके कारण उनका रिजल्ट नहीं बन पाता। लेकिन ये आपसे krish sir वादा करते हैं कि इस बार के जितने भी स्टूडेंट निकलेंगे यहाँ से क्लास करके, यानी एक साल में प्रॉपर आप लोग को मुख्य रूप से ग्रामर प्लस वोकेबलरी पढ़ाने वाला हूँ कंप्लीट। और इसमें एक बुक भी मैं आपको पढ़ाऊंगा लास्ट में, स्टोरी ऑफ इंग्लिश, जिसमें आठ चैप्टर है। तो मेरा पहला फोकस रहेगा ग्रामर, दूसरा फोकस रहेगा वोकेब और तीसरा फोकस क्या रहेगा हम लोग का, दैट मीन्स बुक रहेगा। और हम क्लास का ड्यूरेशन भी बांट देंगे, दैट मीन्स उसमें हम रूटीन मेंटेन कर देंगे कि सप्ताह में दो दिन, सैटरडे और संडे, सैटरडे संडे हम लोग का वोकैब सेशन चलेगा, बाद में कि हम लोग का सेशन क्या चलेगा, ग्रामर चलेगा। क्योंकि विदाउट वोकैब आप बिल्कुल भी कंपटीशन एग्जाम को मतलब फेस नहीं कर पाइएगा। तो वहां पे हम लोग ये फोकस करेंगे कि ग्रामर के कॉन्सेप्ट सीखने का तरीका जानेंगे, और ये चीज बिल्कुल दिमाग में नहीं रखना है कि ये सर इंग्लिश मीडियम में पढ़ाइएगा या हिंदी मीडियम में।
कोई मतलब नहीं है ना। हम पहले ही आपको बताएँ कि हिंदी कम ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से पढ़ाएँगे, यहाँ पे मतलब कॉन्सेप्ट से है है ना, और प्रॉब्लम बनने से मतलब है है ना। और मेरे पढ़ाने के बाद आपको कोई बुक वुक पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे के मन में आ रहा होगा सर प्रैक्टिस के लिए कौन सा बुक ले लें, है ना, घर में प्रैक्टिस कौन सा करेंगे, तो आप मार्केट से जाइएगा कोई भी बुक ले लीजिएगा। वैसे हम आपको इतना प्रैक्टिस करवा देंगे, इतना प्रैक्टिस करवा देंगे कि कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो आप उससे आराम से क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। टेंशन लेने की कोई जरूरत ही नहीं है। ओके, तो चलिए फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं, और अभी तक लाइक सारे स्टूडेंट्स नहीं किए हैं तो लाइक्स फटाफट कर दीजिए, है ना। और दो क्लास आप लोग का यूट्यूब पे हम लेंगे और उसके बाद एप्लीकेशन में आ जाएँगे, क्योंकि जब तक किसी चीज का आप वैल्यू नहीं दीजिएगा तब तक आप उसके वैल्यू को समझिएगा नहीं, है ना। तो इसलिए उससे जाके पूछिए कि एक मिनट का महत्व क्या होता है, जिसका एक मिनट के लिए ट्रेन छूट गई हो, क्योंकि वो आखिरी ट्रेन हो और उसे दिल्ली से घर जाना हो और फेस्टिवल का दिन है, उससे जाके पूछिए कि एक मिनट। उससे मत पूछिएगा जो गांव में बैठ के ताश खेल रहे हैं, खैनी खा रहे हैं, है ना, तो उनसे मत पूछिएगा, उसको तो पता ही नहीं। तो इसीलिए आप लोग को क्या करना है कि चार सौ निन्यानवे रुपये देके, कितने, चार सौ निन्यानवे रुपये देके इस कोर्स को क्या कर लेना है, ज्वाइन कर लेना है ना। और आपको लग रहा होगा कि चार सौ निन्यानवे सर बहुत है, तो ये आप लोग का बेवकूफ़ी है ना। आप हम ही से ऑफलाइन में आके पढ़ लीजिएगा, पता कर लीजिएगा गोगरी जमालपुर में इसी चीज को पढ़ाने का हम कितना ले रहे हैं, चार हजार रुपया ले रहे हैं, है ना। और आप पता कर लीजिएगा कि krish sir का गोगरी जमालपुर एस डी आवास के पास किस हिसाब का क्लास चलता है, एकदम पूरा भरा भरा। और वो इसी चीज को हम ऑनलाइन में कितना लाए, चार सौ निन्यानवे। और आपको ये भी बताते हैं चार सौ निन्यानवे मतलब हम आपको वन ईयर्स पढ़ाएँगे, है ना। और ये भी हम आपको गारंटी देते हैं कि इसको पढ़ने के बाद आपके आसपास जो भी ऑफलाइन के टीचर हैं, हम पढ़ा रहे हैं, टॉपिक को आप कॉपी में लिखते जाइएगा और उसे जाके दिखाइएगा कि हम इस टीचर से पढ़ रहे हैं, और फिर मेरा वीडियो दिखा दीजिएगा, है ना। टीचर मतलब उस टीचर को नहीं, मतलब जो वहाँ के बच्चे होंगे आसपास के, क्योंकि टीचर तो ये भी बोल देंगे ऑफलाइन किया है ये ठीक नहीं पढ़ा रहा। आप उनको दिखाइएगा जिस पे आपको बहुत ज्यादा विश्वास हो, फेथ हो, और उनसे तब जाके पूछिएगा कि बताइए तो ये टीचर कैसा है, है ना, ठीक है या नहीं है। और मैं इतना जरूर बोल दूँगा कि वो कभी आपको नेगेटिव नहीं देगा, क्योंकि जब भी आप जिसको भी वो कॉपी देखने के लिए दीजिएगा मेरा नोट्स, तो वो यही कहेगा कि इसमें एक दो एक्स्ट्रा हम खुद सीख लिए। और देखिए ये मेरा घमंड नहीं, मेरा विश्वास कहता है कि जब से हम होश संभाले हैं तब से मेरा इंग्लिश पे ही हमेशा क्या रहा है, फोकस रहा है। बाद में कि मेरा सब्जेक्ट जीरो है, हम पहले भी बोले हैं आप लोग को, है ना, मेरा इंग्लिश ही परफेक्ट है। मैट्रिक में भी किसी तरह मान के चलिए जो भी था मैथ में हम नंबर लेके साइंस में लेके पास कर गए, इंटर में भी वही हुआ, लेकिन हाँ इंग्लिश में मेरा हर एक जगह देखिएगा तो बहुत अच्छा मार्क्स है।
और ये भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि ये आपको मैं जता नहीं रहा हूँ, बल्कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, है ना। तो इसलिए आप, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। मेरा इंग्लिश ऑनर्स ही है, सारा चीज़ हम इंग्लिश से ही किए हैं और हम इंग्लिश ही पढ़ाते हैं और krish sir इंग्लिश के लिए ही पूरे बिहार में जाने जाएंगे। और मेरा एक चीज़ ये भी है कि कोई भी काम हो, है ना, उस काम का आप उस खेल का पक्का खिलाड़ी बनिए और आप बहुत ज़्यादा फेमस होइएगा, ठीक है। तो चलिए, आप लोग का सपोर्ट, आप लोग का प्यार, है ना, इसी तरह से बना रहे। तो एक साल के लिए है और आप लोग को हम बता देते हैं कि nine one one double zero nine one zero one three पे आप लोग, है ना, कांटेक्ट करके जुड़ सकते हैं। और इसके अलावा ज़्यादा बेचारा को तंग नहीं कीजिएगा, ये स्टाफ बेचारा फ्रस्ट्रेशन में आ चुका है क्योंकि इतना फ़ोन आप लोग करते हैं। आप डायरेक्ट इस पे पे फोन कर सकते हैं, यदि आप मान के चलिए, है ना, पे फोन जो होगा पे कर लीजिएगा। यदि आप डायरेक्ट ऑनलाइन पेमेंट नहीं कटा सकते हैं तो Target Board एप्लीकेशन पे चले जाइएगा, है ना। Target Board क्या है, Target Board हम लोग का क्या है, एप्लीकेशन, और बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी जान भी रहे होंगे, ठीक है। Target Board क्या है, एप्लीकेशन, उस पर चले आइएगा। और यदि आप खुद से पे फोन चलाते हैं तो वहां एप्लीकेशन से कटा लीजिएगा, नहीं तो इस पे पे करके एकदम ट्रस्टेड, इस नंबर के अलावा किसी पे पे नहीं करना है, ठीक है। और एक अभी जो है हम लोग के एक और मतलब that means team में एक और मतलब लड़की को जो मेरी स्टूडेंट ही है, उसको हम क्या किए हैं, ऐड किए हैं फोन करने के लिए, जो बच्चे क्रैश कोर्स में जुड़े हुए थे, ताकि वो उन्हें इंफॉर्मेशन दे सके कि क्लास स्टार्ट हो चुका है। हाँ, एक चीज़ ये भी रखना है कि यदि वो बोले किसी और नंबर पे पेमेंट करने के लिए तो बिल्कुल नहीं, दो ही नंबर पे आप पेमेंट कर सकते हैं। एक तो नंबर ये है, इसमें मेरा नाम आ जाएगा कृष्ण नंदन कुमार नाम से आएगा, कृष्ण नंदन कुमार से, और मेरा फोटो भी आ जाएगा, शॉर्ट में मेरा कृष्ण नाम है, सर सब पटना में रख दिए थे, ठीक है। और, और बता देते, एक तो, एक तो ये है इक्यासी चौदह तिरपन बीस इक्कीस, ये अपना ऑफिशियल नंबर है, आप इस पे भी पेमेंट कर सकते हैं, आप इस पे भी पेमेंट कर सकते हैं, घबराने की कोई जरूरत। इस दो नंबर के अलावा किसी भी नंबर पे यदि आपको कह रहा है कि पेमेंट कर दीजिए हम आपको जोड़ देंगे, तो वो फ्रॉड है और आप समझिएगा पेमेंट कीजिएगा तो ठीक है। और इसमें आएगा आपका कुंदन कुमार, ठीक है। कुंदन कुमार कौन है, हमारे टेक्निकल टीम के सबसे बेस्ट योद्धा हैं, ठीक है। तो चलिए, तो इस नंबर पे आप कर सकते हैं या इस नंबर पे कर सकते हैं। और चार सौ निन्यानवे कोई बड़का चीज नहीं है। जाते हैं हम मार्केट में तो एक जीन्स भी आप खरीद के ले आते हैं एक हजार का, और कितना दिन पहनते हैं। और नॉलेज वो इन्वेस्टमेंट है कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए और जब आप एक बार इसे ले लीजिएगा तो जिंदगी भर भंजाते रहिएगा, खत्म नहीं होगा। जैसे मेरे माता पिताजी हमको पढ़ाएं, पटना भागलपुर रखे, जो भी जहां भी रहें पढ़ें, तो आज देखिए कि यदि नॉलेज नहीं होता तो हम आपको पढ़ाते नहीं। तो इसलिए पैसे को मत देखिए, है ना। इसमें देखते हैं बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करते हैं कि धंधा बना लिए, बिजनेस बना लिए, मेरे वीडियो के नीचे कमेंट्स आया है, तो आप अपने पिताजी को बोलिए कि कोई काम फ्री में करे, ठीक है।
और उसके बाद उसके बदले कुछ रिटर्न ना मिले तो फिर काम करने में कैसा लगेगा मजा? आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, और आपको रिजल्ट ही ना मिले तो आपको कैसा लगेगा? कभी टेस्ट लेते होंगे गुरुजी आपका और यदि रिजल्ट नहीं मिलता है जल्दी तो तुरंत आपको गुस्सा आने लगता होगा कि सर रिजल्ट नहीं मिल रहा है, और पैसा हम ले लिए और क्लास नहीं ले गए तो उसमें भी आपको क्या आएगा, गुस्सा आएगा। तो ये चीज जरा सोचिए कि उस तरह के जो बकलोल स्टूडेंट कमेंट करते हैं तो पहला चीज कि आप में शिष्टाचार नहीं है, मैनर्स नहीं है ना। हम समझ रहे हैं कि आपकी टाइम किल हो रही है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, ये समझना, ये बात जरूरी है, क्योंकि अब हम तो एप्लीकेशन में फिर आ जाएंगे तो फिर ज्यादा हम बकवासी करेंगे नहीं। लेकिन कुछ बच्चे जो है जिसके दिमाग में कचरा बना हुआ है उनके लिए मैं आपको बता देता हूं कि यदि आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो पढ़ाई में इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि पढ़ाई आपके लिए सबसे क्या है, बेस्ट ऑप्शन। स्टूडेंट के लिए, एक मिडिल फैमिली के लिए एक ही वेपन्स है, एक ही हथियार है, वो है पेन, कलम और कॉपी। यदि उस हथियार का यूज कीजिएगा, यदि उससे आगे बढ़िएगा तो आपका नाम होगा। पैसा कमाने का, सक्सेस होने का, अमीर होने का दो रास्ता है। एक रास्ता है कि डकैती कीजिए, चोरी कीजिए, है ना, दारू बेचिए, यानी शराब वाइन बेचिए, उनका मतलब धंधा कीजिए, है ना, लोगों को मारिए, गांजा बेचिए, उससे भी आपको पैसा आएगा, लेकिन उससे आपके समाज में, है ना, बच्चों पे भी इफेक्ट पड़ेगा और आपका जो स्टेटस है गांव में, समाज में, वो बहुत ही नीचा चला जाएगा। और दूसरा क्या है, पढ़ लिख के कुछ अच्छा कीजिए तो आप लोग आपको क्या देगा, सम्मान करेगा। जैसे अभी हम अपने गांव जाते हैं तो सब कोई हमें सम्मानित के नज़र से देखते हैं, जबकि हमसे ज़्यादा पैसा कमाने वाले गलत धंधे में गांव सब में कमा रहे हैं, जैसे कि कोई दारू बना रहे हैं, कोई दारू बेच रहे हैं, लेकिन जब हम जाते हैं तो सभी कोई मेरा क्या रिस्पेक्ट देते हैं। उसका रीजन क्या है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूं, मैं क्या करा रहा हूं, बच्चों को शिक्षा दे रहा हूं। तो इसलिए my dear students, invest कीजिए अच्छे चीजों में पैसे को। और चार सौ निन्यानवे कोई बड़ा चीज नहीं है, आप लोग इसको इतना ज्यादा जोड़ने लगते हैं। एक साल आप पढ़िएगा, एक साल कितना मैनेजमेंट है उसको देखिए और उसके बाद बोलिए। और चार सौ निन्यानवे बताइए, और भी ढेर सारे ऐप पे हम देखते हैं कि दस दस हजार रुपया ले रहा है, बीस बीस हजार रुपया ले रहा है, और उसके बाद उसका कोई पहचान नहीं। यदि कोई बड़ा कंपनी है तो उसका कोई वजूद नहीं। Target Board तो दो गो व्यक्ति से अच्छी तरह से सब कोई परिचित है, प्रिंस सर और krish sir, और हम लोग का खुद का फेस है, हम कोई दूसरे को नहीं लाए हैं। तो इसलिए आप लोग घबराइए नहीं, आप चार सौ निन्यानवे दे रहे हैं, मैं आपको वादा करता हूं कि चार सौ निन्यानवे के बदले मैं उतना रिटर्न दूंगा कि जिंदगी भर आप भूलिएगा नहीं। और पढ़ाई के साथ साथ, अक्षर ज्ञान के साथ साथ जो संस्कार होते हैं वो संस्कार भी होना बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी है। इसलिए नीचे जो उल्टा पुल्टा कमेंट्स करते हैं तो ये आपके संस्कार को दर्शाता है कि आपके माता पिताजी जो आपको कितने अच्छे संस्कार दिए हैं। और संस्कार कोई पेड़ पौधा पे लगा हुआ फल नहीं कि तोड़ें खाएं और हो जाएगा, है ना, वो संस्कार आपके परिवार से ही आपको मिलती है। चलिए बहुत बकवासी कर लिए, है ना, ये मेरा थोड़ा आदत है, ठीक है, इसलिए आप लोग थोड़ा नेगेटिव नहीं जाइएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। हम कल चर्चा किए थे किसके बारे में, पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में, है ना। और ये इतना बेहतरीन टॉपिक अब यहां से स्टार्ट हो गया। और हम आपको बता दें ये पार्ट्स ऑफ स्पीच हम आपको पढ़ाएंगे सेवन मंथ्स, है ना। लिख लीजिए कितने मंथ्स, सेवन मंथ्स। और, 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 और बता देते हैं, जिसको जल्दबाजी है, जैसे जो कि पढ़ाई में भी जल्दबाजी करते हैं, सर जल्दी जल्दी पढ़ाइए, तो वो मेरे कोर्स को परचेज नहीं कीजिएगा, ओके, क्योंकि मुझे सिखाना है, रटाना बिल्कुल नहीं है। और बहुत ही आराम से सीखेंगे और पूरा कंप्लीट सीखेंगे, क्योंकि आधा ज्ञान देना और आधा ज्ञान लेना दोनों ही क्या होते हैं, खतरनाक होते हैं। तो इसलिए कम से कम हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने, सेवन मंथ्स चलेंगे और बैठ के भजन नहीं करेंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट को क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो चलिए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम आपको चर्चा किए थे, क्या चर्चा किए थे आप लोग को याद होगा, सारा चीज हम बता दिए थे पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में, ओके, कि हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते किसको है, और आप लोग सबको जानते भी होंगे। हम बताए थे कि इंग्लिश में जितने भी वर्ड्स हैं, बुक के अकॉर्डिंग नहीं, according to me, okay, English में जितने भी, और एक चीज बताते, कोई बुक के अकॉर्डिंग मत चलिएगा, है ना, हर एक ग्रामेरियन का अलग अलग मत है, ओके। तो <clears throat> ये चीज तो अच्छी तरह जान रहे होंगे कि जो बुक आप पढ़े होंगे वो बुक हम ऑलरेडी पढ़ के खत्म कर दिए होंगे बहुत सारे बुक को। तो इसलिए जो हम आपको अनुभव अपना बता रहे हैं, टीचर क्या है, अपना अनुभव बताते हैं, जो एक्सपीरियंस करते हैं वो अपने बच्चों को शेयर करते हैं। तो हम आपको अपना अनुभव बता रहे हैं कि इंग्लिश में जितने भी वर्ड्स हैं, है ना, जितने भी वर्ड्स हैं उन्हें मुख्य रूप से ट्रेडिशनल ग्रामर में कितने भाग में बांटा गया है, आठ भाग में बांटा गया। लेकिन फिर यदि मॉडर्न ग्रामेरियन की बात कीजिएगा तो उसे दो ही भाग में बांटा गया है। तो अभी फिलहाल हम लोग मॉडर्न को भी देखेंगे, लेकिन पहले हम लोग ट्रेडिशनल को देख लेते हैं। ट्रेडिशनल मतलब क्या होता है, परंपरागत, जो सदियों से चली आ रही हो। जैसे कि आपके भैया का शादी हो रहा है तो किस मेथड से, ट्रेडिशनल मेथड से। कितनों आप सक्सेस हो जाइएगा, सात फेरे लेना ही है। तो वो जो सात फेरे ले रहे हैं उसी को हम क्या कहते हैं, ट्रेडिशनल, दैट मीन्स जो परंपरागत सदियों से चली आ रही हो। तो ये सदियों से चली आ रही है, है ना, ट्रेडिशनल मेथड। मॉडर्न जितना भी अपडेट हो जाए लेकिन कुछ ना कुछ तो पुराने अच्छे होते ही है ना। तो चलिए यहाँ पे हम लोग समझते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो इंग्लिश में जितने भी वर्ड्स हैं उन्हें एट पार्ट्स में डिवाइड किया गया, यानी दैट मीन्स जितने भी वर्ड्स हैं उन्हें कितने एट पार्ट्स में क्या किया गया, डिवाइड किया गया, जिसे हम क्या कहते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये आपके एग्जाम में पूछने वाले नहीं है, ये केवल इंफॉर्मेशन के लिए है, हर एक चीज को समझना है। तो आइए, है ना, हम आपके कमेंट्स नहीं पढ़ पा रहे हैं, है ना, उसका बहुत सारा रीजन है, क्योंकि कमेंट्स पढ़ने के लिए जाएंगे और तो फिर आप आलतू फालतू कमेंट्स देखेंगे, हम सही से पढ़ा नहीं पाएंगे। और दूसरी बात कि जो बच्चे अभी कमेंट्स कर रहे हैं तो हम तो आपके कमेंट्स को देख नहीं रहे हैं, और आप क्या कर रहे हैं कि आपस में बात कर रहे हैं। या तो आप अपने माता पिता को धोखा दे रहे हैं या तो आप अपने खुद को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि यदि हम यहाँ पढ़ा रहे हैं और आप कमेंट करने में लगे हैं तो हम तो कमेंट देख नहीं रहे हैं, तो आप कमेंट्स करने में लगे जा रहे हैं, लगे जा रहे हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे सैफ अली कमेंट्स कर रहे हैं, हाँ सारे डिग्री की पढ़ाई कर आ रहा हूँ, है ना, तू ये वो फलना चिलना कर रहा है, ठीक है, देख रहे हैं गलत कमेंट्स क्यों कर रहे हो। तो ये जितने भी मतलब प्रिंस कुमार के नाम से जुड़े हैं, शक्ति कुमारी के नाम से जुड़ी है, गुल्फ राइडर के नाम से जुड़ा है ना, तो ये जितने भी आप कमेंट्स कर रहे हैं, जो भी स्टूडेंट्स कर रहे हैं, आपके जैसा बकलोल कोई नहीं है। उसका रीजन है क्योंकि माइंड एक बार में जब हम काम करते हैं तो एक ही जगह फोकस होता है, तो हम पढ़ा रहे हैं तो इसमें से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो कि पढ़ रहे होंगे, तो इसका मतलब वो परफेक्ट स्टूडेंट है, वो अपने आप को हानि नहीं पहुंचा रहा है। और जो स्टूडेंट कमेंट्स करने में लगे हैं वो अपन माइयो बाप को हानि पहुंचा रहे हैं, अपनों हानि पहुंचा रहे हैं, वो बाद में उसे पता चलेगा। जब हम माय डियर स्टूडेंट्स, जो भी अच्छे स्टूडेंट हैं, मेरी बातों को सुनिए और फॉलो कीजिए, क्योंकि अभी आप में उतने समझदारी नहीं आया है। ऑनलाइन आपके लिए घातक भी हो सकता है यदि इस तरह से आप कमेंट कीजिएगा तो। जब हम आपको बोलेंगे कि कमेंट्स कीजिए, कोई डाउट है और हम कमेंट्स पढ़ने के लिए जाएंगे, तब आप कमेंट्स कीजिएगा, ठीक है। उससे ये होगा कि आपके डाउट क्लियर होगा, हम कुछ बताएंगे नहीं, आप वहां पे लिखिएगा, हम आपके डाउट देखेंगे। और ऐसे हम पढ़ा रहे हैं और आप कमेंट्स कर रहे हैं तो आपके लिए ऑनलाइन बहुत ही खतरनाक है, आप अभी ही क्लास से निकल जाइए, नहीं तो बाद में आप पछताइएगा। चलिए अब हम लोग समझते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच हम आपको बता दिया आठ है, लेकिन एक समझिए कि एक यहाँ जो अभी हम टॉपिक लिखने वाले हैं नाउन, ये नाउन ये सबका दादा है। ये क्या है? सबका दादा है नाउन, क्योंकि बिना नाउन पढ़े इधर जो रेस्ट कितना बचता है सात, यदि आप नाउन नहीं पढ़िएगा तो ये सात आपको कभी समझ में नहीं आएगा। अब कुछ को लगेगा सर नाउन कौन सा बड़ी बात है, हम तो बचपन से पढ़ के आए हैं, नाउन इज नेमिंग वर्ड है ना, नाउन जो है नेमिंग वर्ड है, और जो खास नाम होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। दुनिया में जितने भी नामे हैं सब नाउन है, नाउन खत्म हो गया। नहीं बाबा नहीं, नाउन का हम चार टॉपिक यानी तीन टॉपिक डिस्कस डिस्कस करेंगे। एक तो पहला हो गया noun, noun of number, noun of gender, उसके बाद नाउन ऑफ केस, यानी कुल मिला के हम चार टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और ये चार टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि नाउन के बिना ना तो आप टेंस समझ पाइएगा, नाउन के बिना ना तो आप नैरेशन समझ पाइएगा, और नाउन के बिना ना तो आप वॉइस समझ पाइएगा, नाउन के बिना ना तो आप डिग्री समझ पाइएगा, और नाउन के बिना ना तो आप सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट समझ पाइएगा, नाउन के बिना ना तो आप रिमूवल ऑफ टू बना पाइएगा, नाउन के बिना ना तो आप क्वेश्चन टैग, मतलब नाउन बहुत बड़ी चीज है। ओके, तो इसलिए हर एक बात को समझना बहुत ही बारीकी से, इसलिए हमें क्या पढ़ना पड़ेगा, नाउन। और नाउन कम से कम दो ढाई महीने चलेंगे, इनके जो चार पार्ट्स में डिवाइड है वो सारे चीज, और मैं आपको आज से स्टार्ट कर रहा हूं। तो नाउन सबका दादा है, कैसे दादा है तो समझिए, समझते आते हैं आपको, समझते जाइए। नाउन के बाद हम एक नाम लेते हैं, किसका हम बात करते हैं, प्रोनाउन का। किसका बात करते हैं, प्रोनाउन का। और कैसे हम ये आपको प्रूव्ड करेंगे। प्रोनाउन के बाद हम बात करते हैं किसका, एडजेक्टिव का, एडजेक्टिव का, ठीक है। और इस एडजेक्टिव के बाद हम बात करते हैं वर्ब का, और इस वर्ब के बाद हम बात करते हैं किसका, एडवर्ब का, ठीक है। और इस एडवर्ब के बाद हम करते हैं प्रीपोजिशन का, किसका, प्रीपोजिशन का। और इस प्रीपोजिशन के बाद हम बात करते हैं किसका, कंजंक्शन का बात करते हैं, ठीक है। और इस कंजंक्शन के बाद हम बात करते हैं किसका, इंटरजेक्शन का, किसका, इंटरजेक्शन का, ठीक है। तो ये आठ पार्ट्स हैं, है ना। और हम नाउन को सबसे क्यों अलग रखें उसका बहुत सारा क्या है, रीजन है। और अभी देखिए क्लियर हो जाएगा। यदि आप बचपन में पढ़े होंगे, यदि आप क्या बचपन में पढ़े होंगे तो आपको ये चीज अच्छी तरह से पता होगा कि प्रोनाउन हम किसे कहते हैं। रिप्लेस ऑफ नाउन को क्या कहते हैं, replace of, replace of noun को हम क्या कहते हैं, प्रोनाउन। ये रिप्लेस क्या होता है, बदलना। अक्सर आप लोग मार्केट में क्या लेते होंगे, सामान लेते होंगे, चाहे टी शर्ट या जीन्स या कोई भी सामान लेते होंगे। यदि आपको फिट नहीं आया, यदि आपको पसंद नहीं आया तो आप दुकान वाले के पास जाते हैं, कहते हैं कि आप जो है ना मुझे ये रिप्लेस कर दीजिए। क्या कर दीजिए, रिप्लेस, मतलब इसके बदले मुझे कोई और सामान ही दे दीजिए। तो कुछ नहीं है, है ना। प्रोनाउन क्या है, रिप्लेस है किसका, नाउन का। मतलब नाउन और प्रोनाउन में जो हम अदला बदली करते हैं वही हमारा क्या, दोनों का मतलब क्या है, सेम है। नाम अलग है लेकिन दोनों का मतलब क्या है, सेम है। तो इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, रिप्लेस ऑफ नाउन। जो नाउन के बदले आता हो उसे हम क्या कहते हैं, प्रोनाउन। अब आगे आ जाइए, इस महाशय से मिलिए। ये कहता है क्या, जो नाउन और प्रोनाउन, क्या जो नाउन और क्या प्रोनाउन की विशेषता बतलाता, जो नाउन या प्रोनाउन की क्या बतलाता हो, विशेषता यानी क्वालिटी बतलाता हो, उसे हम एडजेक्टिव कहते हैं। तो फिर देखिए यहाँ क्या आ गया, नाउन आ गया, नाउन प्रोनाउन एक ही है। अब आइए यहाँ आगे हम बात करते हैं वर्ब का। तो वर्ब का मतलब होता है क्रिया। तो क्रिया जो करते हैं, क्रिया, क्रिया माने काम। इस दुनिया में जो भी काम होगा तो वो दो ही व्यक्ति कर सकता है, और वो कौन कर सकता है, नाउन ही कर सकता है, और कौन कर सकता है, प्रोनाउन। इस दोनों के अलावा इस पूरे ब्रह्मांड में कोई भी काम इन दोनों के अलावा नहीं कर सकता। दुनिया में जो भी घटना घट रही है, जो भी काम हो रहा है, इन दोनों के ही वजह से हो रहा है। चलिए आगे हम बात करते हैं एडवर्ब। अब एडवर्ब क्या कहता है, जो एडजेक्टिव की, किसके बारे में, जो एडजेक्टिव या जो वर्ब या जो खुद अपने आप की क्या यानी विशेषता बतलाता है उसे हम क्या कहते हैं, एडवर्ब कहते हैं। तो अब इसमें भी फिर क्या आ गया, जो वर्ब की विशेषता बतलाता हो, जो किसकी विशेषता बतलाता हो, एडजेक्टिव की विशेषता बतलाता हो, या जो खुद अपने एडवर्ब की क्या बतलाता हो, विशेषता। विशेषता मतलब समझते हैं अच्छा या बुरा। और अक्सर ये आपको गांव में दिख जाएगी, अक्सर महिलाएं ऐसी करती है, बैठ जाएगी दोसर का बुराई पचहत्तर को निकालेगी चुन चुन के, है ना। तो जब भी कभी चार पांच महिलाओं को बैठ के देखिए, देखिए कि बैठ के वो बात कर रही है, तो समझ जाइए दिमाग में, या तो एडजेक्टिव की बात कर रही है या तो फिर वो एडवर्ब की क्या कर रही है, बात कर रही है। इसके अलावा कुछ नहीं, क्योंकि उसको कोई काम है नहीं, बैठ के वो दूसरे का बुराई निकालेगी कि फलना के सास ऐसी है, फलना की बहू ऐसी है, एक रति ये है, झगड़ैया है, ये है, वो है, बहुत सारी चर्चा वो करती होगी। अब देखिए प्रीपोजिशन की बात करें तो प्रीपोजिशन पूरी तरह से रिलेट है किससे, नाउन से और प्रोनाउन से। किससे, नाउन से भी और किससे, प्रोनाउन से भी पूरे ये रिलेट्स करते हैं। अब देखिए यदि हम कंजंक्शन की बात करें तो ये भी क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। और ये भी डिपेंड करता है किस पे, नाउन पे ही करता है, किस पे, नाउन पे। और इसमें भी हम किसका यूज़ कर लेते हैं? प्रोनाउन का भी यूज़ कर लेते हैं। अब आइए इंटरजेक्शन। तो इंटरजेक्शन भी जो घटना घटती है वो जनरली नाउन के आधारित पे क्या होती है? घटती है। इंटरजेक्शन मतलब कभी कभी सडनली अचानक आपके साथ ऐसा घटना घट जाता है है ना, जहाँ पे ना चाहते हुए भी आपके मुँह से ओ आ करके जो शब्द निकलते हैं, या फिर मान के चलिए सांप को देख लिया, अरे बाप, है ना, डर गए, वाओ, तो ये सब जो है हमारे किससे रिलेट करते हैं इससे। तो ओवरऑल देख सकते हैं कि इन सभी का मेन हीरो नायक है। कौन है? नायक, यानी हीरो जो है, यानी नायक जो है वो कौन है? कौन है? ये है नाउन। आप लोग एक फ़िल्म देखे होंगे, है ना, या गाना सुने होंगे, नायक नहीं खलनायक हूँ मैं। वो भारतीय सिनेमा का, बॉलीवुड का वो फ़िल्म ऐसा फ़िल्म था कि जिसमें आज तक कोई ऐसा फ़िल्म नहीं बना है जिसमें हीरो से ज्यादा विलन ज्यादा क्या हुआ था, फ़ेमस हुआ था, और उसमें विलन का किरदार निभाए थे कौन? संजय दत्त निभाए थे, ठीक है। तो समझ लीजिए कि ये जो है नाउन, ये हीरो है, ओके, ये क्या है? नायक है। नायक जिस किसको कहते हैं? हीरो को। तो इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि नाउन का कितना वेटेज है, समझ रहे हैं। और हमको लग रहा है कि जितने भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों हैं मेरी बातों को समझते हैं और मेरी बातों को फॉलो करते हैं और कमेंट्स को रोक दिए हैं। Thank you, thank you very much, है ना। चलिए बहुत बढ़िया कि आप इस तरह से मेरी बातों को फॉलो करते हैं। और यदि आप आए हैं सीखने के लिए आए हैं, सच्चे दिल से आए हैं और आप मतलब सीखने के लिए आए हैं, तो प्लीज मैं जो जो भी आपको इंडिकेट करूँ उस चीज को आप क्या कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा, है ना। क्योंकि आपके जीवन में माँ बाप के बाद वो दूसरा गुरु ही है जो आपको उस लायक तक पहुँचा सकते हैं ना। बिना शिष्य के गुरु अधूरा है और बिना गुरु के शिष्य अधूरा है। तो इसलिए मेरे प्यारे शिष्य, है ना, मेरे प्यारे छात्र एवं छात्राओं, मतलब my dear student, okay, my dear students, okay. तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि आप लोग इसी तरह से कीजिए। एक स्टूडेंट लिख रहे हैं सर आपके हैंड में क्या हुआ है, तो हम आपको बताए थे कि 31 मार्च को, है ना, 31 मार्च को आप लोग का रिजल्ट आया था टेंथ का, और 30 मार्च को आप ही के काम के वजह से मेरा क्या हो गया था, एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें इसमें बहुत ज़्यादा चोट लगा है और अभी भी आपको एकदम दवाई खा के पढ़ा रहे हैं। डॉक्टर पूरे बोला है कि रेस्ट कीजिए, हम बोले कि नहीं हम रेस्ट नहीं करेंगे, मेरा एक ही सिद्धांत है, वर्क इज वर्शिप, कर्म ही क्या है, पूजा है। मैं कोई पूजा पाठ नहीं करता हूँ, मैं सम्मान करता हूँ गॉड का, मैं एथिस्ट भी नहीं हूँ, नास्तिक भी नहीं हूँ, लेकिन मेरा एक ही चीज मानना है कि यदि भगवान है तो वो उतना समझदार जरूर होंगे कि मेरा काम से वो मेरा आकलन कर लेंगे, ठीक है। और भगवान है और वो समझदार ही नहीं है तो फिर मैं उसको पूजूंगा क्यों? अब मैं रात दिन सिर्फ भगवान का पूजा कर रहा हूं और अपना काम ईमानदारी से कर ही नहीं रहा हूं, तो फिर मेरा कोई मतलब ही नहीं है। और यदि मान के चलिए हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं और भगवान है और वो समझदार नहीं, वो कह रहा है कि काम उम करने से कुछ नहीं होगा, मेरा पूजा पाठ करो, तो फिर तो वैसे भगवान को हम कभी पूजेंगे ही नहीं। तो इसलिए मेरा एक ही सिद्धांत है, वर्क इज वर्शिप, कर्म ही क्या है, पूजा है, सबका अपना अपना श्रद्धा होता है, ठीक है। तो अब बताइए, अब हम आपका कमेंट्स लेंगे। अब बताइए कि यहाँ पे कहीं किसी को कोई दिक्कत?
किसी को कोई दिक्कत? अच्छा लग रहा है, एक बार कमेंट्स करके बताइए, आप लोग को अपना जैसा फील हो रहा है? अब हो जाएंगे, आप लोग का प्यार है बहुत सारा, ठीक। You are the best teacher Prince Kumar लिख रहे हैं world, thank you, thank you Prince, okay. चलिए, you are best teacher, thank you sir, thank you sir. और कुछ रटना नहीं पड़ेगा, प्रॉमिस, पूरा क्लास में यदि कहीं और रटना पड़ जाए तो पढ़ाना छोड़ देंगे, इतना दिन का एक्सपीरियंस किस काम का मेरा आएगा, है ना। एज में छोटे हैं लेकिन हम आपको क्या बोले, बचपने से मेरा ये फेवरेट सब्जेक्ट रहा है इंग्लिश। चलिए, यस सर, यस सर, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं सर, है ना। एक सौ निन्यानवे पे किया। अच्छा, कोई यदि पेमेंट पे करने में किसी को इशू आता है तो आप उस नंबर पे जो हम नंबर बताए हैं, ये वाला नंबर है ना, तो उसको एक ही चीज बोलिए कि यदि दिक्कत आ रहा है तो डायरेक्ट बोलिए कि krish sir को कॉल ट्रांसफर किया जाए, है ना, तो हमसे वो बात करा देंगे आपको, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छा लग रहा है, तो चलिए अब अच्छा लग रहा है तो अब ओवरऑल वेटेज इनका समझ गए होंगे, किनका, नाउन का। तो चलिए अब देखिए इंटरजेक्शन में कुछ बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं नाउन का, तो सही बात है नाउन का जिक्र, जिक्र यहाँ पे नहीं होता उतना, लेकिन एक चीज समझिए कि ओवरऑल, लेकिन हाँ मतलब रिलेट्स उससे करता है, ओवरऑल देख सकते हैं कि कितना टॉपिक है जो कि नाउन को क्या कर रहा है, टच कर रहा है। तो इसलिए यदि आप इसको नहीं पढ़िएगा, ये तो खाली पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें, टेंस में नहीं है, हाँ नरेशन में नहीं है, नरेशन में हम पढ़ाएंगे आपको change of person, change of other parts of speech, दिमाग घूम जाएगा, है ना, और बिना इसको किए कुछ नहीं होगा। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नाउन। और जैसा कि हम आपको पहले ही बताए हैं कि रटना मना है, रटना क्या है, मना है। और krish sir के स्टूडेंट यदि रट ले तो फिर तो फिर मेरे नाम पे जो है ना लालत है ना, कभी ऐसा होगा नहीं। चलिए नाउन की बात करें, समझिए गौर से, तो नाउन एक वर्ड से किससे बना है, दैट मीन्स नेम से, किससे बना है, नेम। और याद रखिएगा कि वैसे बेसिकली नेम जो है एक ग्रीक शब्द है, और हम आपको पहले ही बताए थे कि इंग्लिश में बहुत सारे वर्ड्स ग्रीक और लैटिन से क्या मिलके बने हैं। तो नाउन दैट मीन्स बेसिकली किसको डिनोट्स करता है, नेम को डिनोट्स करता है। ये नेम ही है, नेम बोले तो नाम। अब देखिए नाम जो है यूनिवर्स की यदि हम बात करें, ब्रह्मांड की बात करें, तो दुनिया में जितने भी चीज एग्जिस्ट करते हैं, एग्जिस्ट मतलब जो है, जो आप देख रहे हैं, जो भी चीज को देख रहे हैं, तो उसका कुछ ना कुछ क्या है, नाम है। आपके अकॉर्डिंग, आपके मतलब सोसाइटी के अकॉर्डिंग, आपके एरिया के अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ उसका क्या है, नाम है। तो ब्रह्मांड में वो सारी चीजें है ना, तो दो तरह से चीजें हैं ब्रह्मांड में, दो तरह से, एक है विजिबल और एक है नॉन विजिबल। विजिबल का मतलब होता है वो दिखाई देने वाला, और नॉन विजिबल का मतलब क्या हो गया, जो दिखाई नहीं देता है। ओके, तो जिसको भी हम इस दुनिया में पूरी चीज को जिसको भी हम देख रहे हैं वो भी नाउन, और जिसको हम नहीं देख रहे हैं वो भी नाउन। तो ओवरऑल देखा जाए तो पूरे यूनिवर्स में, पूरे होल वर्ल्ड की यदि हम बात करें तो जो भी चीज आपको दिख रहा है वो सब के सब क्या है, नाउन है। और जिसे आप नहीं भी देख रहे हैं, जिसे आप फील कर रहे हैं, वो भी सब के सब क्या है, नाउन है। ठीक है, चलिए प्लीज माय डियर स्टूडेंट्स, आप बेफिजुल का कमेंट्स मत कीजिए। ओके, और हम आपको इसीलिए बार बार बोल रहे हैं कि ये आप ही के भलाई के लिए बोल रहे हैं, बाद में की बुरी है, मेरा क्या लीजिएगा, हम आपको समझा रहे हैं तो उससे मैं बाद में आपको समझ में आएगा। तो नाउन क्या है? नाम है दुनिया में जितने भी चीज है ना। अब देखिए इनके डिफिनेशन की बात करें तो आप लोग पढ़े होंगे बचपन में, बहुत सारी चीज पढ़े होंगे, नाउन इज नेमिंग वर्ड है ना, नाउन इज नेमिंग वर्ड। तो ये सब दूसरा तीसरा है ना, तीसरे क्लास में ये सब चीज यूज आता होगा, नाउन इज नेमिंग क्या वर्ड। हमको यहाँ डिफिनेशन से कोई मतलब नहीं है और आपके एग्जाम में कभी डिफिनेशन पूछेगा नहीं है ना, तो इसलिए हम लोग स्टैंडर्ड मेंटेन करते हुए आगे निकल जाएंगे। नाउन इज क्या नेमिंग वर्ड, ये पढ़े होंगे। दूसरी चीज पढ़े होंगे a noun is the, a noun is the, ये सब दिमाग में रखना भी नहीं। A noun is the name of, name of person है ना, नेम ऑफ क्या पर्सन, प्लेस, ये सब दिमाग में नहीं रखना, प्लेस। और उसके बाद क्या एनिमल, क्या एनिमल, उसके बाद क्या पढ़े होंगे, थिंग पढ़े होंगे। और उसके बाद एक्स्ट्रा हम आपको पढ़ा देते हैं, क्वालिटी भी इसी के अंतर्गत आ जाता है, किसके अंतर्गत, नाउन। कंडीशन भी इसके अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। ये सब आप लोग हो सकता है मे भी नहीं पढ़े होंगे, लेकिन हम अभी आगे आपको चर्चा करेंगे। और क्या एक्शन, तो ये डिफिनेशन की बात बिल्कुल भी दिमाग में नहीं रखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं डिफिनेशन नहीं जानता हूं आपको कॉपी में नहीं भरवा सकता हूं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना है। आइए हम स्मार्ट तरीके से कुछ सीखते हैं। तो नाउन का ये सब डिफिनेशन दिमाग में नहीं रखना है, सिंपली जानना है कि नाउन हम किसे कहते हैं। तो समझ लीजिए ट्रिक से, हर एक चीज में हम आपको है ना कॉन्सेप्ट और ट्रिक दोनों लेके चलूंगा है ना, ताकि आपको कहीं कोई दिक्कत ना हो। तो नाउन हम किसे कहते हैं, जिसे हम टच और क्या कर सके, फील कर सके, जिसे हम क्या टच और फील कर सके, वो सबके सब क्या है, नाउन है। आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, समझने के लिए हम इस ट्रिक को क्या किए हैं, डिजाइन किए हैं। वो सारी चीज जिसे हम क्या कर सकते हैं, टच और फील कर सकते हैं, वो सारी चीज क्या है हमारा नाउन। अब जैसे हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा एग्जाम्पल, यहाँ पे क्या बात कर लेते हैं, एग्जाम्पल से आपको पूरा चीज क्या हो जाएगा क्लियर। जैसे अभी हम आपको बताते हैं कि आपके हाथ में अभी क्या है, जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, इस क्लास को कर रहे हैं, चाहे बाद में या अभी प्रेजेंट में, तो आप जब इस फोन को छुए हैं तो आप इस फोन में क्या देख रहे हैं कि उस फोन को टच किए हैं, क्या किए हैं, टच किए हैं। यानी मोबाइल को आप छुए हैं, किसको छुए हैं, मोबाइल को। तो मोबाइल को हम टच कर सकते हैं, तो इसलिए क्या हो गया हमारा नाउन। कार को टच कर सकते हैं, डॉग को टच कर सकते हैं, बाइट करने वाले डॉगी को मत टच करना, नहीं तो सुई लगेगा, ओके। उसके बाद कैट को भी हम टच कर सकते हैं, पेन को भी हम टच कर सकते हैं, इस पैनल को भी हम टच कर सकते हैं, इस बोर्ड को भी हम क्या कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। समझते जाइए, जैसे हम ट्रेन को भी क्या कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, बुक को भी हम क्या कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। यहां तक कि जाइए बगल में मम्मी को टच कर दीजिएगा, <laughs> किसको, मम्मी को, और बोलेगा मम्मी तू तो नाउन हो गई, क्या हो गई, नाउन हो गई। मम्मी मार के भगाएगी, भागता है कि नहीं यहाँ से, मम्मी हो गए, हम नाउन हो गए, ठीक है। पापा को जाके छू के बोल सकते हैं पप्पा जी आप तो क्या हो गए, नाउन हो गए। तो जिस चीज को हम क्या कर लेंगे, टच कर लेंगे, वो सारी चीज क्या कहलाएंगे, नाउन। देखिए हम आपके नाक को टच कर रहे हैं, ठीक है, तो ये भी क्या है, नाउन। हम अपने कान को टच कर रहे हैं तो ये भी क्या है, नाउन। इस टी शर्ट को मैंने टच किया तो ये भी नाउन। मैंने इस पेन को टच किया, यानी एवरीथिंग है ना, we can touch okay है ना एवरीथिंग जिसे हम लोग क्या कर सकते हैं टच कर सकते हैं, वो सब के सब हमारे क्या है नाउन है। अच्छा अब बात कर लेते हैं थोड़ा फील की तो जैसे म्यूज़िक है ना म्यूज़िक है ना, आप लोग सुने होंगे, वो सुने होंगे, मैं जा रहा हूँ दूर, तुम आवाज़ दोगे क्या, तेरा नाम धोखा रख दूँ। चलिए तो समझ सुने ही होंगे, ठीक है सॉन्ग तो म्यूज़िक हो गया, या फिर हम बात कर लेते हैं गुडनेस अच्छाई की बात कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं? अच्छाई की बात कर लेते हैं तो उसे हम क्या करते हैं? महसूस करते हैं। हवा को हम क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं। किसी चीज़ को, मिठास को हम लोग क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं। तो समझ रहे हैं ऑनेस्टी को हम क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं। ब्रेवरी को हम क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं। चाइल्डहुड मतलब बचपन, आप जो बच्चे थे उस चीज़ को क्या कर सकते हैं? देख तो नहीं सकते लेकिन महसूस कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ जिसे हम टच और क्या कर सके, फील कर सके, उसे हम क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं। यहाँ पे देखिए ये लिख रहे हैं official boy target board fake है दोस्तों, मेरे स्पोकन इंग्लिश क्लास के लिए, है ना, कुछ लिख रहे हैं, स्पोकन इंग्लिश क्लास के लिए एक सौ निन्यानवे रुपया लिया था, है ना, उसका क्लास नहीं दे रहा है, है ना। तो देखिए ये आसाद ऑफिशियल बॉय है। देखिए हर एक चीज में आपको अब बड़ा हँसी लगेगा, हर एक काम में कितनों भी आप सौ परसेंट दे दीजिए उसमें दो गो तीन गो जो है, है ना, मतलब बकलोल आपको नजर मिल ही जाएगा। और इस तरह के जो बकलोल होते हैं उसका वर्णन नहीं है। सबसे पहला चीज इसे ये सोचना चाहिए कि Target Board ही वो चैनल है जिसने इस बार क्या दिया, टॉपर दिया। Target Board ही वो चैनल है जिसमें अब भी बाईस हजार बच्चे प्लस कोर्स परचेज किए थे हम लोग का क्रैश कोर्स, और उसमें से बाईस हजार प्लस बच्चे जो भी कोर्स परचेज किए थे, लमसम बच्चे के 400 प्लस क्या आए हैं, रिजल्ट आए हैं। और जो ये फेक वाला बात कर रहे हैं, तो बबुआ एक सौ निन्यानवे में तुमको हम बार बार यहाँ पे सारा चीज बोल रहे हैं, जितना बच्चा अभी क्लास में जुड़ा हुआ है तुमको अभी तुरंत क्लास से वही सब बाहर कर देगा, ठीक है। हम बार बार बोल रहे हैं कि नंबर दे रहे हैं, यदि किसी तरह का परेशानी है बात कीजिए। इसके अलावा हम अपना एड्रेस दे रहे हैं, हम ऑफलाइन पढ़ाते हैं, आप लोग krish sir सर्च कर लीजिएगा चैनल एक, क्या कर लीजिएगा, krish sir, है ना। इतना कोई आपको बताने वाला नहीं है, हम कोई फेक नहीं है। मेरा घर खगड़िया डिस्ट्रिक्ट है, एसडीओ आवास के पास मेरा घर है, हम वहाँ पे कोचिंग चलाते हैं, ऑफलाइन के बच्चों को पढ़ाते हैं। बकलोल तू इस तरह का कमेंट मत कर, ठीक है, क्योंकि तुम बकलोल है, है ना। बकलोल का कोई इलाज नहीं होता है, है ना। देखो मूर्ख को समझाना बड़ा आसान है, लेकिन पढ़े लिखे मूर्ख को समझाना बड़ा ही क्या है, कठिन होता है, ठीक है। चलिए यहां तक में मजा आया जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा। क्या आपका साउंड है ना, चलिए बहुत बेहतरीन। चलिए।
ध्यान नहीं दे रहे, मतलब ध्यान नहीं दे रहे, देखिए नहीं समझते हैं, कम से कम इसी बहाने यदि वो आया है सुधर जाए, <laughs> क्या हो जाए, सुधर जाए, क्योंकि क्या पता किसके जिंदगी में कब बदलाव आ जाए, ये तो कोई जानता ही नहीं है। चलिए आज अब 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 आप लोग उसको बाहर नहीं निकालिए और उल्टा सीधा उसको लिखिए नहीं, ठीक है, है ना। यू आर माई सब कुछ, है ना, यू आर माई क्या सब कुछ, आप मेरे सब कुछ हैं, ठीक है, क्योंकि आप हैं तभी हम हैं, आपके बिना तो मैं आधा और अधूरा हूँ। तो ये ट्रिक समझ में आया। चलिए इनके हम लोग टाइप्स को देखते हैं, नाउन के किसके टाइप्स को देखते हैं, और आपको इसमें थोड़ा सा आश्चर्य हुआ होगा। देखिए अब कुछ चीज हम आप लोग को लिख रहे हैं, थोड़ा सा आप शौक कीजिएगा। यदि हम यहाँ पे एक वर्ड लिखे डांसिंग, क्या लिखे हम, डांसिंग, और एक वर्ड लिखे हम यहाँ पे स्विमिंग, क्या लिखे यहाँ पे हम एक वर्ड लिखे स्विमिंग, और एक वर्ड लिखे टू एरर, है ना, और उसके बाद हम लिखे टू इट, क्या लिखे हम, टू इट, ठीक है, डांसिंग स्विमिंग, और एक और लिख देते हैं रनिंग लिख देते हैं। और आप लोग को कमेंट करके बताना है क्या यह नाउन है। अब कमेंट्स कीजिए, देखिए हम आपका आप कमेंट्स पढ़ रहे हैं और आप लोग अब कमेंट्स करके हमें बताइए क्या यह नाउन है। अब बताइए, देखिए आप लोग पेशेंस बना के रखिए, आप लोग में पेशेंस नहीं, थोड़ा सा समझिए। साइंस भी होगा लेकिन हम फालतू उलतू टीचर को उठा के ला के रख दे, इतना जल्दबाजी मत कीजिए ना। कोई चीज जल्दबाजी में देखो कहावत है धरफड़ में किया गया काम जो है ना शैतान का होता है, ठीक है, तो शैतान नहीं बनना है। हम लोग अच्छे टीचर को ना लाएंगे, जिस हिसाब से हम प्रिंस सर हैं उस हिसाब से लाएंगे। हाँ, आर्ट्स के बहुत ही बेहतरीन टीचर मिल चुके हैं, रोहित सर मिल चुके हैं, ठीक है, और रोहित सर हमारे दोस्त हैं, जिस तरह से प्रिंस सर दोस्त हैं उसी तरह से रोहित सर हमारे क्या हैं, दोस्त हैं। तो आर्ट्स पेपर के लिए जो भी बच्चे हैं आपके आसपास उसे जोड़ दीजिएगा, त्रिकोण बन चुका है ना। और साइंस के बहुत जल्द हम लोग अच्छे टीचर के तलाश में है, है ना। मैथ का भी टीचर आप लोग का टेंथ का आज आ जाएगा, है ना, जो भी आपके भाई बहन है उसको जोड़ दीजिएगा, है ना। तो इसलिए बिल्कुल देखिए आप जितना कंसर्न है ना उससे दस गुना ज्यादा हम प्रिंस सर कंसर्न है, है ना। आपके अच्छे भविष्य के लिए जान लड़ा देंगे, है ना, कुछ भी कर सकते हैं आपके लिए, कुछ भी, क्योंकि आप बहुत हमें क्या दिए हैं, पावर दिए हैं हम लोग को। हाँ तो बताइए ये क्या है, ये नाउन है? Yes sir, yes sir, noun है, नाउन है, नाउन है, नाउन है, नाउन है, ठीक है। चलिए ये लिख रहे हैं सलोनी चौधरी लिख रहे हैं वर्ब, ये बहुत ही पुरानी स्टूडेंट है, ठीक है। उसके बाद शिवम लिख रहे हैं यस सर, विकास झा लिख रहे हैं यस सर जी, है ना। बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं, है ना, बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं। दुर्गेश सिंह लिख रहे हैं वर्ब है सर, साइंस क्या लिख रहे हैं पता नहीं, ठीक है, यस सर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चलिए बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। तो चलिए हम इसको समझाते हैं। चलिए ठीक ठीक ठीक, चलिए अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक चीज यहाँ पे नोट, इसको लिख लीजिएगा। क्या कीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा इस नोट को। और ये जो नोट्स हम अभी लिखाने वाले हैं, हम आपको पहले ही बोले हैं कि हम हिंदी कम ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से आपको पढ़ाएंगे ताकि सारे बच्चे समझ लीजिएगा। किसी भी, है ना, इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, इंग्लिश में, इसमें, इंग्लिश में, इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, किसी भी सेंटेंस का क्या सब्जेक्ट, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट, ये तेरी के, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होता है। क्या होता है? नाउन या क्या होता है? प्रोनाउन होता है। देखिए इसी को हम कहते हैं हिंदी कम ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, जिसमें हिंदी भी है और इंग्लिश भी है। नो मैटर, यदि आप फुल्ली इंग्लिश मीडियम से भी पढ़ते हैं तो उससे कोई मतलब नहीं। हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि भाषा क्या है, एक मीडियम है, एक क्या है, माध्यम है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, तो इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट नाउन या क्या होते हैं, प्रोनाउन होते हैं। किसी भी सब्जेक्ट है ना, किसी भी सेंटेंस के इंग्लिश में है ना, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट या तो नाउन या तो प्रोनाउन होगा। अब जैसे हम लिखे एक सेंटेंस यहाँ पे लिखे हम ही, एक सेंटेंस हम लिखे यहाँ पे, हम लिखे he is, he is swimming, he is क्या, स्विमिंग, क्या लिखे हम, ही इज स्विमिंग। देखिए इसी स्विमिंग को है ना समझना बहुत जरूरी है। हम क्या लिखे, ही इज स्विमिंग, है ना, वह तैर रहा है। तो यहाँ पे यदि हम गौर से देखें, तो यहाँ पे यदि हम गौर से देखें तो ये हमारा सब्जेक्ट है और ये हमारा एच भी है, हम बताएंगे एच भी क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब, और ये हमारा क्या है, एम भी, एम भी बोले तो मेन वर्ब। तो बहुत सारे बच्चे ये कमेंट्स कर रहे हैं कि यार सर स्विमिंग नाउन है, उसको ये लग रहा है कि सर नाउन पढ़ा रहे हैं तो इसीलिए तो नाउन ही होगा ना, तो नाउन मार देते हैं, मेरा नाउन तो आ जाएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी है, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा क्या होता है, जरूरी होता है। तो यहाँ पे देखिए ही इज स्विमिंग, तो है ना, तो वह तैर रहा है, तो ही हमारा सब्जेक्ट है, इज हमारा हेल्पिंग वर्ब है और स्विमिंग हमारा क्या है, मेन वर्ब। इसे हम शॉर्ट में लिखे एच भी, एच भी माना हेल्पिंग वर्ब, एम भी माना क्या, मेन वर्ब। krish sir से पढ़ रहे हैं तो कुछ तो अलग होना चाहिए ना। तो अब देखिए कि ये सेंटेंस में यही चीज क्या है, वर्ब है। लेकिन अब एक सेंटेंस और हम लिख रहे हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम एक सेंटेंस और लिख रहे हैं यहाँ पे, और गहराई से इसको समझिएगा। हम लिखे स्विमिंग, क्या हम लिखे, swimming is a good exercise. अब बताइए कि ये स्विमिंग अब यहाँ क्या होगा। अब एक बार फिर से कमेंट कीजिए, अब बताइए ये क्या होगा। हाँ, शिवम यादव भागलपुर से, यस शिवम बहुत ही पुराना स्टूडेंट है, इनसे हमारी बात भी हुई थी। कितना नंबर आया था बाबू तुम्हारा टेंथ में, बताइएगा एक बार। चलिए thank you sir, world thank you sir. चलिए ठीक है, बताइए, अब बताइए यहाँ पे क्या होगा इस सेंटेंस में, ये स्विमिंग क्या होगा मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स, एक बार बताइए सारे स्टूडेंट, अब यहाँ पे क्या होगा, एक बार फटाफट बताइए सर जी सर, है ना, अभी हम आपका कमेंट्स पढ़ रहे हैं। बिल्कुल शिव कुमार का रहा है सर नाउन होगा, नाउन होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है।
चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक। अब देखिए ये यस बिल्कुल ये नाउन होगा, बहुत बेहतरीन यहाँ पे आंसर आया है। ये क्यों नाउन होगा तो हम आपको क्या बताएं, अभी हम आपको जस्ट क्या बताएं, हम बताएं कि इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट दो ही चीज हो सकता है, या तो नाउन होगा और दूसरा क्या होगा, प्रोनाउन, है ना, या तो नाउन होगा और या तो क्या होगा, प्रोनाउन होगा। तो अब बात यहां समझिए गौर से, एक बेसिकली माना जाता है कि ये हमारा वर्ब है और इसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट होगा और इसके पहले हमारा क्या होगा, सब्जेक्ट होगा, है ना, ये इसके पहले सब्जेक्ट और इसके बाद क्या हमारा ऑब्जेक्ट। तो अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे एक चीज नोटिस कीजिएगा, यहाँ पे गहराई से देखिएगा तो ये इज हमारा क्या है, वर्ब है, ये इज क्या है हमारा वर्ब है, और इसके इधर जो आया है ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है, और इसके इधर जो ये सब आया है, इसके इधर जो ये सब आया है, तो ये सब हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है, क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो इसके अकॉर्डिंग यदि हम देखें, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग देखें, तो हम आपको ये बताएं कि दुनिया में किसी भी सेंटेंस का, इंग्लिश में किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट या तो नाउन या तो प्रोनाउन। तो बेसिक है, अभी तो हम प्रोनाउन की चर्चा कर नहीं रहे हैं। तो फिर अब यहाँ पे ये स्विमिंग हमारा क्या कहला रहा है, यह स्विमिंग हमारा सब्जेक्ट हो रहा है और सब्जेक्ट में ये क्या हो रहा है, नाउन हो रहा है। इसे हम जेरेंड नाउन के भी नाम से जानते हैं, नाउन जेरेंड के नाम से इसे हम क्या करते हैं, जानते हैं। और यहाँ पे स्विमिंग का मतलब तैरना नहीं होगा, यहाँ स्विमिंग का मतलब हो जाएगा तैराकी। तैराकी एक अच्छा क्या है, व्यायाम है, मतलब एक्सरसाइज है, ठीक। तो आई थिंक आप अच्छे ढंग से इस चीज को समझ गए होंगे। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जब ये सारे वर्ड्स, ये सारे वर्ड्स, ये सारे वर्ड्स किसके रूप में काम करने लगे, सब्जेक्ट के रूप में काम करने लगे, किसके रूप में, सब्जेक्ट के रूप में काम करने लगे, तो कंफर्म हो जाइए कि ये सारे बचवा क्या है, नाउन है। लेकिन यदि ये, यदि ये, यदि ये, यदि ये किसके जैसा, वर्ब के जैसा काम करने लगे, जैसे यहाँ पे देखिए, है ना, ये क्या वर्ब के जैसा काम करने लगे, तब फिर ये वर्ब कहलाता है। सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में जब ये यूज होने लगेगा तो ये नाउन कहलाएगा, या सेंटेंस के ऑब्जेक्ट के भी रूप में ये यदि यूज में आएगा तो ये क्या कहलाने लगेगा, हमारा नाउन। और अभी हम आपको क्लियर कर देंगे कि ये सब्जेक्ट क्या होता है और ऑब्जेक्ट, अभी तुरंत ही कर देंगे, है ना। और इतना सारा चीज सिखाना है, इतना सारा चीज है मेरे पास, हम चाहते हैं कि मेरे पास जो भी है सब आपको दे दें। यानी एक क्रिस यहाँ है, दूसरा क्रिस बन के वहां पे क्या हो जाए, तैयार हो जाए। तो चलिए समझ में आ गया। अच्छा यहाँ पे देखिए ये टू एरर जो है और या टू इट जो है, है ना, टू इट जो है, यानी इसे एरर भी पढ़ते हैं, कोई इसे एरर भी पढ़ते हैं, ठीक है, एरर भी पढ़ते हैं, अपना सबका अलग अलग उच्चारण है, ठीक है। तो यदि हम यहाँ बात करें टू इट के, है ना, तो आप कहिएगा सर टू इट तो ये तो इन्फिनिटिव है, हम तो पढ़े थे ये इन्फिनिटिव है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम इन्फिनिटिव कहते हैं। यस बिल्कुल आप सही पढ़े हैं, लेकिन यहाँ पे हम इसे जब सब्जेक्ट के रूप में यूज करेंगे तो इसे हम नाउन इन्फिनिटिव के नाम से जानते हैं। आई रिपीट अगेन, इसे हम किस नाउन के नाम से जानते हैं, नाउन इन्फिनिटिव के नाम से जानते हैं। अब आप हमारी बातों को अच्छे तरह से समझ चुके होंगे और ये जितने भी चीज हम पढ़ा रहे हैं ये सारे चीज हम ग्रुप में डाल देंगे, इसको पीडीएफ बना के क्लास के बाद। और हम आपसे यही प्रॉमिस करें, कहेंगे, एक बार रिक्वेस्ट करेंगे, आप मेरे ये चीज मत देख के सोचिए कि मतलब हम चार सौ निन्यानवे दे रहे हैं ना, पैसा को मत देखिए। मैं आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि हम YouTube पे ये पूरा क्लास नहीं दे पाएंगे, क्योंकि कभी-कभी डेढ़ घंटा दो घंटे के हम क्लास लेंगे और YouTube पे क्लास क्या रहती है, इंगेज रहती है, तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा my dear student, ठीक है। तो आप लोग जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग से यही रिक्वेस्ट है, देर से ही दो दिन बाद तीन दिन बाद ही यदि आपको किसी से पैसा उचा भी लेना है, पैसा उचा लेके भी अपना कोर्स क्या कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, वो आप ही के लिए बेनिफिट होगा। अरे चार सौ निन्यानवे आपके लिए कम है, समझिए। हम मानते हैं कि चार सौ निन्यानवे करके आप लोग ढेरी जमा कीजिएगा तो हमको बहुत पैसा हो जाएगा। अच्छा एक बात बताइए, यदि हम खुश हैं तो क्या आप खुश नहीं हैं? आप भी तो मेरे परिवार है ना, आपके खुशी में मेरी खुशी है। अच्छा यदि मान के चलिए कल के दिन हम मान के चलिए रोड पे आपको मिल जाते हैं सड़क पे ऐसे चलते हुए, तो कल के दिन कहेगा कहाँ पड़ता है रे, krish sir के पास, अरे देख ले रही हो ओकरा, रोड पर बौखे रहो। तो आप जरा सोचिए कि आप नहीं चाहिएगा कि यदि आप, आप अब जैसे हम आपको अपना छोटका भाई मानते हैं, आप भी हमको भाई मानते हैं, हम सबको अपना भाई बहन मान रहे हैं, जो भी हमारे बच्चे हैं किसी को हमें स्टूडेंट नहीं, बस अपना भाई मानते हैं बहन। यदि आप जरा ये सोचिए कि आपका भाई अब प्रॉब्लम में हो तो क्या आपको अच्छा लगेगा? समझिए इस बात को। तो हम सब क्या है, फैमिली है, हम सभी क्या है, परिवार हैं, और एक दूसरे के साथ आगे बढ़ना है। अब ये नहीं कि पैसे के चक्कर में क्लास को छोड़ देना है। समझिए यूट्यूब से कितना पैसा मिलेगा, उससे कैसे मान के लिए हम लोग सर्वाइव करेंगे, ये भी तो सोचिए, है ना। तो आप लोग कमेंट्स वगैरह करने लगते हैं, सर बिजनेस कर रहे हैं, फलना कर रहे हैं, कौन सी बिजनेस कर रहे हैं, जाके देखिए ना, लोग ऋण तो है दस दस लाख रुपया दे रहा है जॉब करने के लिए, मेरा दस लाख रुपया ले लीजिए, मेरा जॉब लगा दीजिए। और वो भी चीज तो नहीं, हम तो यहाँ आपको पढ़ा के वो चीज करना चाह रहे हैं, नहीं समझते हैं आप, हम क्या करें उसमें, है ना। कहानी सुनाएंगे लास्ट में ये वाला भी। चलिए तो ये चीज समझ में आ गया। अब थोड़ा सा हम समझ लेते हैं सब्जेक्ट के बारे में, क्या है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को भी समझ लेते हैं और थोड़ा सा ऑब्जेक्ट को भी, क्योंकि ये दोनों टॉपिक आ गया आप लोग के सामने, तो इनको भी समझना क्या है, जरूरी है। अब देखिए सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्ट हम कहते हैं डूअर को, और ऑब्जेक्ट हम कहते हैं किसको, रिसीवर को। किसको कहते हैं, रिसीवर को। ये डूअर और रिसीवर क्या होता है तो समझिए, है ना। अब एक बेचारा समझिएगा, थोड़ा हंसिएगा नहीं, है ना, ये ये जो है समझ ही सकते हैं, ठीक है, ये झुमका है, ठीक है, और इधर से ये बेचारा ये है, ये बेचारा भोला है, क्या है, भोला है, तो भोला है तो इसको भोला ही बना देते हैं, है ना। क्या बन जाओ भाई, भोला बन जाओ, भोला बन जाओ। ये बेचारा भोला बन गया, क्या बन गया, भोला बन गया, ठीक है। तो अब इनकी बात करें तो इनके पास एक फोन है, एक क्या है, मोबाइल है, ठीक है, और इनके भी पास एक मोबाइल है। अब ये बतिया रहा है, क्या कर रहा है, ये बतिया रहा है, ये क्या कर रहा है, बतिया रहा है। तो ई ई लड़का जो है इसको फोन किया, है ना, इसको फोन किया, और ये क्या किया, इनके फोन को रिसीव किया, यानी ये क्या हो गया, रिसीवर, और ये बेचारा क्या हो गया? डूअर। ये क्या हो गया? डूअर। समझिएगा, इनको बड़े अच्छे समझिएगा, है ना, समझ में आ जाएगा। तो ये क्या हो गया? डूअर। तो जब ये फोन किया, मान के चलिए इसका नाम मोहन है, इसका नाम क्या है? मोहन है, और इनका नाम क्या है? शीला है या गीता रख लेते हैं, क्या रख लेते हैं? गीता, है ना, गीता नाम है। तो अब मोहन जो इसे कॉल कर रहा है, तो मोहन क्या हो गया? डूअर। तो ये डूअर जो कहलाया, ये हमारा क्या कहलाएगा? सब्जेक्ट। यानी फोन करने वाला क्या है? सब्जेक्ट। और इस फोन को जो रिसीव कर रहा है, यानी ये कौन? गीता, ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट। कैसा लगा ये ट्रिक, है ना? तो जो फोन करने वाला यानी जो काम करता है उसे हम सब्जेक्ट कहेंगे। कोई भी काम का जो शुरुआत किया है वो क्या कहलाएगा? सब्जेक्ट। और उनके द्वारा जो किया गया काम है, उनको जो रिसीव किया उसे हम क्या कहेंगे? ऑब्जेक्ट। अब बताइए, चलिए ठीक है, एक बार कमेंट बॉक्स यूट्यूब, चलिए ठीक है, चलिए। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये एक सवाल आ रहा होगा, हम अभी देखें यहाँ पे तो समझ में आ ही गया होगा कुछ स्टूडेंट, क्योंकि देखिए बीच बीच में कुछ आ जाते हैं प्रॉब्लम। कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट्स ये आ रहा है कि सर यदि मैं चार बजे, क्योंकि क्लास कितने बजे आप लोग की चलते हैं, है ना, क्लास कितने बजे स्टार्ट होती है? चार से पाँच, है ना, चार से कितना? पाँच। यदि सर मैं चार से पाँच इस क्लास को नहीं देख पाया लाइव में, तो क्या मुझे ये क्लास मिलेगा? बिल्कुल, एक साल तक नहीं, बल्कि एक साल तो पढ़ाएंगे ही, छह महीना तक एक्स्ट्रा ये वीडियो आपके ऐप पे क्या आनी, दैट मीन्स अपना TARGET BOARD App पे ये वीडियो आपको क्या होगा, दिखेगा। तो समझिए कि यदि चार से पांच यदि आप नहीं भी पढ़ पाए लाइव में, तो बाद में भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि वहां पे एक रहेगा प्लेलिस्ट। क्या रहेगा? क्या रहेगा? प्लेलिस्ट रहेगा। क्या बना रहेगा? प्लेलिस्ट रहेगा। क्या रहेगा? प्लेलिस्ट, ठीक है। तो उस प्लेलिस्ट में जाके आप लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं आराम से, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। बाद में भी, दो दिन बाद भी उस वीडियो को देख सकते हैं, तीन दिन बाद भी उस वीडियो को देख सकते हैं। वो डिपेंड करता है किस पे? आप पे। डिपेंड किस पे करता है? आप पे डिपेंड करता है कि आपको जब टाइम मिले तब आप देख सकते हैं, जितनी बार आपका मन करे उतनी बार देख सकते हैं। तो इसलिए इस सब चीज के लिए टेंशन नहीं लेना है। बाद में पापा का फोन आए तो बाद में भी देख लेंगे, है ना, जिस समय फोन मिला उस समय क्या करेंगे, देख लेंगे। और वैसे भी हम बकैती ज्यादा तो करेंगे नहीं, कमेंट्स तो हम ज्यादा पढ़ते नहीं है आप लोग का, ठीक है, क्योंकि हमको पता है कि आपको प्रॉब्लम कहाँ कहाँ हो सकती है। ओके, चलिए।
नहीं नहीं, तीन मंथ नहीं, सिक्स मंथ्स। कितने? सिक्स मंथ, तीन मंथ के वो ड्यूरेशन है, है ना, वो चलेगा कितने? सिक्स मंथ। कितने मंथ? सिक्स, सिक्स मंथ्स। क्या है? सिक्स मंथ्स। चलिए ठीक है, तो इसलिए है ना ये कितने मंथ्स चलेगा? सिक्स मंथ्स चलेगा स्पोकन की क्लास। और आप दोनों क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। वन नाइन नाइन का ये स्पोकन का है, ये कोई सिलेबस नहीं है, बल्कि इसमें हम आपको इंग्लिश जो वो मतलब छोटे छोटे सेंटेंस होते हैं, इंग्लिश में इंट्रोडक्शन देना है, अपना परिचय कैसे दें, इंटरव्यू की बात कैसे हो, तो ये तमाम चीज़ हम क्या करवाने वाले हैं, ठीक है। उसमें बहुत सारा चीज़ होगा, इसके अलावा उसमें हम बहुत सेंटेंस आपको करवाने वाले हैं, बहुत वोकेबलरी भी करवाने वाले हैं, तो है ना, तो ये चीज़ बिल्कुल दिमाग में नहीं रखना। चलिए तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो सब्जेक्ट समझ में आ गया, ऑब्जेक्ट समझ में आ गया, नाउन हम किसे कहते हैं वो भी समझ में आ गया। तो एक बार हम फिर से रिपीट कर देते हैं, नाउन क्या है, नेमिंग वर्ड है, ये सब तो आप लोग पहले से जानते थे। तो उसमें हम आपको ट्रिक दिए कि जिसे हम टच और क्या कर सके, फील कर सके, वो नाउन है, है ना। और नाउन दो तरह से हो सकते हैं, विजिबल और नॉन विजिबल। जो भी दुनिया में आपको दिखाई दे रहा है वो भी सब क्या है, नाउन है। और जिसे आप महसूस करते हैं वो भी हमारे क्या है, नाउन है। फिर हम आपको बताएँ कि डांसिंग, स्विमिंग, ईटिंग, है ना, टू ईट, टू रन, ये सब भी हमारे क्या है, नाउन है। कैसे, जब वो सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में काम करेगा तो। अब सोचिए कि इतना देर हम क्लास लिए और मुश्किल से चार पांच चीज कॉन्सेप्ट सिखाएं, और मैं आपको इतना चीज जरूर बोल दूंगा कि बाद में भी आप इसको देखिएगा तो आराम से आपको दिमाग में ये सारे कॉन्सेप्ट आ जाएंगे। अब हम लोग कल चर्चा करेंगे इनके टाइप्स पे। किस पे चर्चा करेंगे? टाइप्स पे। किस पे? टाइप्स पे, कि नाउन के कितने टाइप्स होते हैं। तो बेसिकली आप लोग पढ़े होंगे नाउन के पांच टाइप्स और तीन टाइप्स। पांच टाइप्स कितने?
और तीन टाइप्स, पाँच टाइप्स और कितने? तीन टाइप्स आप लोग पढ़े होंगे, है ना? पाँच टाइप्स और कितने टाइप्स? तीन टाइप्स पढ़े होंगे। पाँच टाइप्स और कितने? तीन टाइप्स आप क्या किए होंगे? पढ़े होंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, लेकिन हम आपको पढ़ाएँगे दो टाइप्स। एक पढ़ाएँगे हम आपको काउंटेबल, है ना, इसी के अंतर्गत सबको हम घुसा देंगे, है ना। एक हम आपको चर्चा करेंगे कल की क्लास में क्या, काउंटेबल, है ना, काउंटेबल नाउन, और दूसरी चर्चा हम करेंगे किसका, अनकाउंटेबल, और कैसे ये दो ही है ये भी हम आपको बताएँगे, ओके, ये भी हम आपको बताएँगे अनकाउंटेबल नाउन। और बहुत ही मजा आने वाला है। आप जितना इसको हल्के में ले रहे हैं, ये हल्के में बिल्कुल भी नहीं है। हल्के में इसलिए ले रहे हैं क्योंकि आप हल्के तरीके से पढ़े हैं, इसलिए आपको लग रहा है कि ये हल्का है, लेकिन ये हल्का नहीं, ये बहुत ही डेंजर है, है ना। और इनको नहीं समझिएगा तो एक और टॉपिक आपको कभी समझ में नहीं आएगा, है ना। और वो प्यारा सा टॉपिक क्या है, आर्टिकल। बिना नाउन का आर्टिकल जिंदगी में आपको समझ में नहीं आएगा। बिना नाउन के आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी, है ना, क्या, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए बहुत सारे टॉपिक इससे क्या करते हैं, मैच करते हैं। तो कल और एक क्लास हम लेंगे, है ना, फ्री क्लास लेंगे यूट्यूब पे, जैसे कि अभी यूट्यूब पे और ऐप पे दोनों जगह ये क्लास क्या है, लाइव है। तो कल एक क्लास और लेंगे और आप लोग अपने आसपास जो भी स्टूडेंट है सभी को बोल दीजिए जुड़ने के लिए, बड़ा ही क्या मजा आने वाला है, ओके। सो तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।